हेलो एंड welcome, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं बड़ौदा टी ट्वेंटी चैलेंज की, जो कि यहाँ पर मैच होगा वॉरियर्स वर्सेस स्टेलियंस के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर्स पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं या कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में लेके जा सकते हैं। तो और साथ में पिच रिपोर्ट के बारे में एक बार नजर कर लेते हैं, ये पिच बॉलर्स को हेल्प करेगी या फिर बैट्समैन को हेल्प करेगी। तो आपके लिए बहुत सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर रहने वाली है। तो हम लोग आपके लिए मेहनत कर रहे हैं, लेकिन आपको खाली सपोर्ट के लिए सिर्फ इतना करना है कि हो सके तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और लाइक और शेयर जरूर कर देना। तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो ये मैच सुबह में नौ बजे से शुरू होगा ओलंपिक ग्राउंड वडोदरा, और ये लीग की सारी मैच आपको यही ग्राउंड पे खेलते हुए नजर आएगी। पिच रिपोर्ट की बात करूँ तो क्लीन वेदर रहने वाला है, बारिश का कोई भी चांसेस नहीं है, बॉलर्स को काफ़ी कुछ मदद मिल सकती है यहाँ पर, यानी कि ज़्यादातर यहाँ पर स्पिनर्स को मदद मिल सकती है। आप दोनों ही टीम में देखोगे तो ज़्यादातर आपको स्पिनर्स ही नजर आएंगी, क्योंकि यहाँ पर और टर्न बहुत ही ज़्यादा ले रही है पिच, पिच पे ना टर्न बहुत ही ज़्यादा ले रही है, और इसी कारण से ये स्पिनर्स को काफ़ी कुछ मदद मिल सकती है यहाँ पर। बैट्समैन को, बैट्समैन के लिए अगर बैट्समैन को स्कोर करना है तो थोड़ा बहुत उनको क्रीज पे टाइम देना पड़ेगा और टिक के खेलेंगे तो एक अच्छा स्कोर कर सकते हैं। बाकी एवरेज स्कोर की बात है तो यहाँ पर आपको 120 के आसपास स्कोर बनता हुआ नजर आएगा। चेडिंग की बात करो तो अभी तक छः मैच खेले गए जहाँ पर इक्वली है, तीन मैच पहले बैटिंग करने वाली ने जीते तो जहाँ पर तीन मैच दूसरी बैटिंग करने वाली टीम ने जीती हुई है। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया तो यार telegram channel ज्वाइन करना बनता है, और telegram channel ज्वाइन करने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक अटैच किया हुआ है, प्लस आपको नीचे कमेंट सेक्शन में भी लिंक अटैच करके दे दूंगा। तो यार आपको सीधे उसके थ्रू जाके ज्वाइन हो जाना है। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो आप सीधे जाइए टेलीग्राम में, वहाँ जाके आप सर्च करिए FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो टीम वॉरियर्स की बात करें तो अभी तक दो मैच खेले, जहाँ पर एक मैच वो जीत के आई है और एक मैच वो हार के आई है। मीत मांगू की आखिर बात करें तो अड़तालीस रन बनाए थे पहले मैच में, बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिया था, ओपनिंग करवा रहे थे। और लास्ट मैच की बात करें तो चार रन का स्कोर किया था, राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेते। ओवरऑल उनके स्टेट्स की बात करें तो तिरासी मैच खेले हुए, जहां पर दो हज़ार उन्नीस रन भी बनाए, साथ में तिरानवे विकेट भी लिए हुए हैं। Right arm off break bowling भी करवा लेते हैं, लेकिन पार्ट टाइम गेंदबाजी करवा लेते हैं। और बाकी देखने जाए तो इनके पास बहुत सारे बॉलिंग के ऑप्शंस हैं, तो कभी-कभी ही ओवर उनको मिल सकती है। तो अभी तो दोनों ही मैच में उन्होंने ओवर्स नहीं करवाई। अमित भंडारे की बात करें तो आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे, पहले मैच में फेल रहे थे, सिर्फ नौ रन बनाए थे। जहाँ पर दूसरी मैच की बात करें तो तेईस रन का स्कोर किया था, right arm right handed batting करवा लेते, plus right arm leg break bowling करवा लेते, लेकिन अभी तक दोनों ही मैच में ओवर्स नहीं करवाई है। ओवरऑल स्टेट देखने के लिए जाए तो अड़सठ मैच के लिए जहाँ पर चौदह सौ पचपन रन के साथ में चौबीस विकेट भी लिए हुए हैं। धैर्य पांडे दोनों ही मैच में अच्छा स्कोर, अच्छा स्कोर किया है, पहली मैच में उनतीस किए, दूसरी मैच में उन्नीस रन का स्कोर किया। ओवरऑल देखने जाए तो बारह मैच खेले हुए जहाँ पर आठ सौ इक्कीस रन बनाए हुए हैं और वो भी बयासी की एवरेज से। तो काफ़ी अच्छे प्लेयर्स है, वन डाउन आ रहे हैं, टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवा ले तो, तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक हो सकती है, हम उनको लेके जा सकते हैं। परीक्षित पाटीदार की बात करूँ तो पहली मैच में एक ओवर्स करवाया था, विकेट नहीं मिली थी। दूसरी मैच में पब्लिक उनको लेके नहीं गई थी, बैटिंग सेक्शन में था उनका नाम और हमने उनको हमारी टीम में लिया था। दूसरी मैच में चार ओवर्स करवाई और एक विकेट भी लिया, साथ में नौ रन भी बनाए, एक अच्छा खासा पॉइंट्स देके गए। तो ये ये चीज़ होती है जब हम स्टेटिकली टीम बनाते हैं ना, तो ये सारी चीज़ हम छोटी छोटी चीज़ हम नोटिस करते हैं और वही चीज़ हमको आगे जाके हमारी ड्रीम इलेवन की टीम में हमको स्मॉल लीग में इवन ग्रैंड लीग में हमको यूज़ होती है। तो ये बंदा ना ओवर्स भी करवाएगा, साथ में टॉप ऑर्डर में बैटिंग भी करवाएगा, तो कभी ना कभी एक अच्छा स्कोर कर सकता है। इवन दोनों ही मैच में स्कोर नहीं करवाया, लेकिन यार कब तक नहीं करवाएगा, टॉप ऑर्डर में अगर बैटिंग करवाया तो एक तो उनके पास एबिलिटी है, लेकिन दोनों मैच में स्कोर नहीं हुआ उनसे, लेकिन आगे जाके आपको 20-25 तो मिनिमम करके देंगे और साथ में ओवर्स करवाएंगे तो विकेट लेने का चांस भी उनके पास रहता है, तो आप उनको चाहे तो उनको लेके जा सकते हो। ओवरऑल भी स्टेट्स की बात करें तो सेवेंटी वन मैच खेले हुए, जहाँ पर पैंतालीस विकेट लिए हुए, साथ में दो हज़ार सत्रह रन है, तो उनके स्टेट्स भी काफ़ी कुछ कहते हैं उनके बारे में कि भाई नहीं ये बंदे में दम है, ये कुछ कर सकता है। राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेंगे, प्लस राइट आर्म और ऑफ ब्रेक बॉलिंग भी करवा लेंगे और साथ में टीम की कैप्टनशिप भी कैप्टनशिप भी करवा लेंगे। तो बहुत सारे फीचर्स है इसके अंदर। <laughs> और आगे स्मित ठाकर की बात करें तो दो मैच खेले, जहाँ पर पहले मैच में सात रन किए थे, दूसरी मैच की बात करें तो उनचालीस रन का स्कोर किया था। ध्रुव पटेल यहाँ पर दिखेंगे आपको, पैंतीस मैच में नौ सौ छियासी रन किए ओवरऑल, जहाँ पर 56 विकेट भी उनके खाते में ऐड है। पहली मैच में तेईस रन किए थे, दूसरी मैच की बात करें तो दस रन का स्कोर किया था। प्रदीप यादव आपको खेलते हुए दिखेंगे, जहां पर पहली मैच में तीन ओवर्स की गेंदबाजी की थी, विकेट नहीं मिला था, बैटिंग करवाते हुए सात रन किए थे। दूसरी मैच की बात करें तो सिर्फ दो ओवर की गेंदबाजी की थी, जहां पर विकेट उनको नहीं मिला था, प्लस बैटिंग करवाते हुए दस रन किए थे। ओवरऑल देखने के लिए जाए तो सत्तावन मैच खेले हुए, जहां पर ग्यारह सौ इकसठ रन है और साथ में चौरासी विकेट भी उनके खाते में ऐड है। तो काफ़ी कुछ परफॉर्मेंस किया हुआ है आगे और एबिलिटी भी है उनके पास, ओवर्स भी करवा रहे हैं और बैटिंग से भी अच्छा खासा कुछ करने की क्षमता है उनके पास, तो एक परफॉर्मेंस करता हुआ आपको दिख सकते हैं। मानव मेहता की बात करूँ तो दो मैच खेले, जहाँ पर पहली मैच में दो विकेट लिए थे, चार ओवर्स पूरी करवाई थी, बैटिंग करवाते सिर्फ एक रन किया था। लेकिन दूसरी मैच की बात करूँ तो बैटिंग करवाते हुए बीस रन किए थे, साथ में चार ओवर की गेंदबाजी की थी, जहाँ पर एक विकेट भी मिला था। तो एक एक इंपॉर्टेंट बात बताऊँ कि ये दोनों ही मैच में ना इनका सिलेक्शन काफ़ी कम था, लेकिन हमने उनकी एबिलिटी पहले पहचान ली थी और आप देख सकते हैं दो मैच में तीन विकेट थी उनका, तो हमने उनको पहली एबिलिटी उनकी पहचान ली थी और हम दोनों ही मैच में उनको लेके गए और दोनों ही मैच में हमको वन साइडेड विनिंग करवाने में हमारी काफ़ी हेल्प की है। तो आगे भी हमारी टीम में ये हमको दिखेंगे। पहल अग्रवाल की बात करूँ तो उनके स्टेट्स काफ़ी कुछ कहते हैं, एक सौ तीन मैच खेले जहाँ पर दो सौ तैंतीस विकेट है, साथ में पंद्रह सौ बासठ रन है। दोनों ही मैच में ओवर्स पूरी करवाई, लेकिन जितना हम उनसे एक्सेप्ट कर रहे हैं, जितने हम उनसे होप कर रहे हैं, उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दे पा रहे, लेकिन ओवर्स पूरी करवा रहे हैं तो आगे एक दो ओवर्स, एक दो विकेट लेने का चांस हो सकता है उनके पास। देख सकते हो पहले मैच में भी चार ओवर्स करवाई, विकेट उनको एक ही मिला। दूसरी मैच की बात करूँ तो तीन ओवर्स की गेंदबाजी की, जहाँ पर विकेट उनको नहीं मिला, बैटिंग करवाने का मौका मिला था, जहाँ पर दो रन किए थे। विशाल सोलंकी जबरदस्त फॉर्म में है, अपने बड़ौदा स्टेट लेवल टीम के लिए खेलते हैं और काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस उधर भी देते हैं और यहाँ पर भी उनका अनुभव काम आता है। पहली मैच में चार विकेट ले लिए थे बंदे ने। हमारे दूसरी मैच की बात करूँ तो दस रन बैटिंग करवाते हुए कहते साथ में चार ओवर की गेंदबाजी की जहाँ पर दो विकेट भी लिए थे। ओवरऑल उनके स्टेट्स आप देख सकते हो, उनचालीस मैच के लिए जहाँ पर उनचास विकेट लिए हुए और साथ में बैटिंग करवाते हुए दो सौ पचहत्तर रन भी किए हुए हैं। तो राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं, प्लस राइट आर्म मीडियम गेंदबाजी करवा लेते हैं और आपको हर एक मैच में विकेट लेते हुए नजर आ सकते हैं। करण उम्मत की बात करें तो पहले मैच में चार ओवर्स पूरी करवाई थी, एक विकेट मिला था, लेकिन दूसरे मैच की बात करें तो तीन ओवर्स की गेंदबाजी की थी जहाँ पर उनको विकेट नहीं मिला था। यहाँ पर बेंच से आपको दिखेंगे पी घिलानी, जिन्होंने चालीस मैच खेले हुए जहाँ पर उन्नीस सौ अट्ठावन रन है, साथ में उनतीस उनतीस विकेट भी उनके खाते में ऐड है। और यहाँ से डोनाल्ड राणे की बात करूँ तो वो भी चौदह मैच खेले हुए जहाँ पर फोर्टी सिक्स रन किए हुए, साथ में पंद्रह विकेट भी लिए हुए हैं। तो चलिए टीम स्टेलियन की बात करें तो दो मैच खेले हुए जहाँ पर दोनों ही मैच वो हार के आए हैं। रोहन पटेल की बात करूँ तो ओपनिंग करते हुए दिखेंगे आपको, दोनों ही मैच में तगड़ा परफॉर्मेंस दिया है। पहली मैच में इक्कीस रन का स्कोर किया, दूसरी मैच में चालीस रन का स्कोर किया। ओवरऑल भी आप देख सकते हो कि सत्रह मैच खेले हुए जहाँ पर तीन सौ छियालीस रन है, साथ में एक विकेट लिया हुआ है। सा, साथ में बैटिंग स्टाइल की बात करूँ राइट हैंड बैटिंग करवा लेकिन प्लस राइट आर्म फास्ट गेंदबाजी करवा लेकिन लेकिन दोनों ही मैच में बॉलिंग नहीं करवाई, पार्ट टाइम गेंदबाजी करवा लेते हैं, कभी कभी गेंदबाजी करवा लेते हैं। यहाँ पर मालव पटेल की बात करूँ तो दोनों मैच में उन्होंने भी अच्छा स्कोर किया है। यहाँ पर दोनों की ओपनिंग पार्टनरशिप अच्छी होती है। यहाँ से देखो पहली मैच में भी उन्होंने भी 19 किया, दूसरी मैच की बात करो तो तेईस रन का स्कोर किया था। ओवरऑल 117 मैच खेले हुए जहाँ पर 2950 रन किए हुए, साथ में 14 विकेट भी लिए हुए हैं। रोहित ठाकुर आपको दिख जाएंगे यहाँ पर 83 मैचेस खेले हुए ओवरऑल, जहाँ पर इक्कीस रन है, साथ में पाँच विकेट भी लिए हुए हैं इन्होंने। पिछली दोनों ही मैच में खेलने का मौका मिला, सत्रह रन किए और साथ में बैटिंग करवाते हुए दूसरी मैच में आठ रन किए थे। हिमेश पटेल को पहली मैच में खेलने का मौका मिला था, जहां पर उन्होंने जीरो रन बनाए थे और दूसरी मैच में उनको खेलने का मौका नहीं मिला। ओवरऑल स्टेट्स की बात करें तो 58 मैच खेले हुए, जहां पर सात सौ तिरालीस सात सौ तियालीस रन किए हुए, साथ में सात विकेट भी लिए हुए हैं। लेफ्ट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं, plus right arm off break गेंदबाजी भी करवाते हुए नजर आ सकते हैं आपको। श्यामल टंडेल को दो मैच खेलने का मौका मिला, दोनों ही मैच में फेल रहे। पहली मैच में एक रन किया, दूसरी मैच में जीरो पे आउट हो गए। ओवरऑल देखने के लिए जाए तो अट्ठाईस मैच खेले हुए, जहाँ पर सात सौ तिहत्तर रन है, साथ में तेरह विकेट भी उन्होंने लिए हुए हैं। यश रमी की बात करूँ तो आपको छठे नंबर पर बैटिंग करवाते हुए दिखेंगे। पहली मैच में ट्वेंटी सिक्स रन किए थे, दूसरी मैच की बात करूँ तो आठ रन का स्कोर किया था। ओवरऑल भी देखने के लिए जाए तो छः मैच खेले हुए जहाँ पर सिक्सटी वन रन किए हुए हैं। हर्ष कतरमल, उनको मैं दोनों ही मैच से लेके आ रहा हूँ। पहली मैच में बारह रन किए, चार चार ओवर्स की गेंदबाजी की विकेट नहीं मिला, लेकिन दूसरी मैच में चार ओवर्स की गेंदबाजी की जहाँ पर एक विकेट उनको मिला था। बैटिंग करवाने का भी अच्छा खासा चांस मिला था, वन डाउन आए थे लेकिन जीरो पे आउट हो गए थे। उनकी बद बदकिस्मती थी कि जीरो पे आउट हो गई, उनकी भी बद, बद उनकी भी बदकिस्मती थी और हमारी भी बदकिस्मती थी कि वो जीरो पे आउट हो गए थे, नहीं तो कुछ अच्छा कुछ कर सकते थे। उनका सिलेक्शन भी काफ़ी कम था और हमारे पास भी चांस था कि वो कुछ करके देंगे हमको, लेकिन वो जीरो पे आउट हो गए थे। लेकिन चार ओवर्स की गेंदबाजी की थी जहाँ पर एक विकेट उनको मिला था। ओवरऑल 69 मैच खेले जहाँ पर लगभग 800 रन बनाए, साथ में 80 विकेट भी लिए हुए हैं, तो आगे भी आपको अच्छा परफॉर्मेंस करते हुए नजर आ सकते हैं। मिलन मिस्त्री दोनों ही मैच में जबरदस्त फॉर्म में चल रहा है, इवन दोनों ही मैच में हमारे वाइस कैप्टन थे। मिलन मिस्त्री दोनों ही मैच में हमारे वाइस कैप्टन थे। आप पहले मैच में देख सकते हो 16 रन बनाए, साथ में तीन ओवर्स की गेंदबाजी की जहां पर दो विकेट लिए। दूसरी मैच की बात करूँ तो चार ओवर्स की गेंदबाजी की जहां पर एक विकेट मिला और बैटिंग करवाते हुए इक्कीस रन का स्कोर भी किया था। तो ये होता है ना, मैंने आपको बताया कि स्टेटिकल टीम में ये होता है कि आप देख सकते हो परफॉर्मेंस उनका देख सकते हो, हमने वाइस कैप्टन बनाया, उनका परफॉर्मेंस दो विकेट लेके जा रहा है बंदा, सोलह रन बैटिंग से कर रहा है, उससे ज़्यादा और क्या चाहिए। परफॉर्मेंस आप देख सकते हो, ओवरऑल उनके स्टेट्स देख सकते हो वन ट्वेंटी सिक्स मैच खेले हुए जहाँ पर सोलह सौ उनसठ रन है, साथ में वन सेवेंटी सिक्स विकेट भी उनके खाते में ऐड है। तो आगे भी आपको विकेट लेते हुए नजर आ सकते हैं। लेफ्ट आर्म फास्ट गेंदबाजी करवा लेते हैं, प्लस लेफ्ट आर्म बैटिंग भी करवा लेते हैं। चिंता गांधी की बात करूँ तो 51 मैच खेले हुए जहाँ पर 504 रन किए हुए, साथ में 63 विकेट भी लिए हुए हैं। दोनों ही मैच में ओवर्स पूरी करवाई और दोनों ही मैच में एक एक विकेट लेके आ गए। बैटिंग से इतना खासा कुछ नहीं किया, लेकिन विकेट दोनों ही मैच में लेके आ गए हैं। जय मैयाल की बात करूँ तो पंद्रह मैच खेले जहाँ पर फिफ्टी रन किए, साथ में तेईस विकेट भी लिए हुए। पहली मैच में हमने उनको टीम में मौका दिया था, मैंने उनको टीम में लेके गया था, दो ओवर्स डाली थी उन्होंने, तेईस रन दिए थे, काफ़ी महंगे साबित हो गए थे, तेईस रन दिए थे। लेकिन एक बार फिर से आज की मैच में फिर से मैंने उनको मौका दिया था, जहाँ पर उन्होंने चार ओवर्स की गेंदबाजी की, जहाँ पर तीन विकेट वो लेके आए गए थे और वहाँ से ना वो एक तरफा मैच जिताने में हमारी काफ़ी हेल्प कर दी थी, क्योंकि यार उनका सिलेक्शन काफ़ी कम था। I think शायद सत्रह सत्रह परसेंट ने था सिलेक्शन था उनका, और हमने उनको लेके गए थे ना, वहाँ जाके वो तीन विकेट लेके आ गए और वहाँ से हमारी ना सिंगल यानी कि वन साइडेड विनिंग हमारी हो जाती है वहाँ पर। ऐसे होता है कि जब स्टेटिकली टीम हम लोग बनाते हैं। शहबाज पठान की बात करो तो दोनों ही मैच में बॉलिंग करवाए, दोनों ही मैच में उन्होंने बिल्कुल अपने परफॉर्मेंस से निराश किया है। पहली मैच में 2.3 ओवर की गेंदबाजी की जहाँ पर बहुत ही महंगे साबित हुए थे, 35 रन दिए थे, विकेट नहीं मिला था। तो दूसरी मैच में उनको गेंदबाजी करवाने का मौका नहीं मिला था। हाँ, पिछले खाली तीन गेंदें फेंकी थी उन्होंने, जहाँ पर उनको वहाँ पर भी उनको विकेट नहीं मिला था। और महत्व की बात क्या है ना, उन्होंने तीन गेंदें फेंकी और तीनों ही गेंद पर उन्होंने बाउंड्रीज खाई थी, यानी कि तीन गेंदों में उन्होंने बारह रन दे दिए थे। तो इतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं दे दिया, काफ़ी काफ़ी।
निराश किया अपने परफॉर्मेंस से, चार मैच खेले जहाँ पर 94 रन किए ऑलरेडी। ओवरऑल की बात करें तो एक विकेट भी लिया हुआ है। बेंच की बात करें तो यहाँ पर राज ब्रह्म भट्ट दिखेंगे आपको, जहाँ पर अठारह मैच खेले हुए हैं, तीन सौ इकहत्तर रन किए और साथ में सोलह विकेट भी लिए हुए हैं। सागर ठाकुर को आज टीम में मौका दिया था, जहाँ पर उन्होंने छः रन किए थे बैटिंग करवाते हुए, साथ में तीन पॉइंट एक ओवर की गेंदबाजी भी की थी, जहाँ पर विकेट उनको नहीं मिला था। और ओवरऑल स्टेट्स की बात करें तो चौदह मैच खेले जहाँ पर एक सौ बाईस रन किए हुए हैं, साथ में ग्यारह विकेट भी लिए हुए हैं। तो इस मैच में हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है, यहाँ से चिंता गांधी को ले सकते हो आप। मिलन मिस्त्री की बात करूँ तो वो हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। यहाँ से एच कतरमल हमारी टीम में रहेंगे, इनको हम लेके जाएंगे। और यहाँ से हम बात करें मालव पटेल और रोहन पटेल, दोनों को हम लेके जाएंगे। दोनों ही ओपनिंग के अच्छी चॉइस होने वाली है हमारे लिए, तो दोनों ही हम दोनों को ही हम लेके जाएंगे। यहाँ से विशाल सोलंकी हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली, इवन कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप के लिए बेहतर चॉइस होने वाली है। पहल पहल अग्रवाल को जनता लेके जाए ना जाए, लेकिन हम उनको लेके जाएंगे। उनके स्टेट्स हमको बोलते हैं कि भाई ये बंदा आपके लिए ना अच्छा परफॉर्मेंस करके दे सकता है, तो इनको हम लेके जाएंगे। ये हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। यहाँ से मानव मेहता को हम लेके जाएंगे, वो भी एक इंपॉर्टेंट पिक हो सकती है। और यहाँ से ध्रुव पटेल और पर, परीक्षित पाटीदार को भी मैं लेके जाऊंगा और यहाँ से मित मांगोकिया को लेके जाएंगे। तो ये कुछ प्लेयर्स हो गए जिनको हमें टीम में लेके जाना है और इन्हीं प्लेयर में से हमें किसी को वाइस कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के तौर पर हमें चूज करना है। तो चलिए ड्रीम इलेवन की टीम पर नजर डाल देते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग लेके जाने वाले और कौन से प्लेयर को हम लोग अवॉइड करके जा सकते हैं। तो यहाँ से मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन में से डीजी पटेल को लिया हुआ है। आप अगर चाहें यहाँ से तो वाई रमी को भी दे ले सकते हो। वाई रमी ने पहली मैच में अच्छा परफॉर्मेंस दिया था, 26 रन किए थे, लेकिन दूसरी मैच में फेल गए। यहाँ पर एस ठाकर की बात करें तो वो पहली मैच में फेल गए थे, जहाँ पर दूसरी मैच की बात करें तो उनचालीस रन का स्कोर किया था। तो इनको भी हम लेना चाहे तो ले सकते हैं, ये भी एक अच्छी चॉइस हो सकते हैं। यहाँ पर आर ठाकुर की बात करूँ तो ठीक ठाक परफॉर्मेंस दिया अभी तक। बैट्समैन की बात करूँ तो यहाँ पर एम एम मांगो एम मांगोगिया को मैं लेके जाऊंगा, यहाँ से एम पटेल को, मानव पटेल को मैं लेके जाऊंगा, या यहाँ से पी पाटीदार को भी मैं लेके जाऊंगा। आप अगर चाहे तो यहाँ से ए भंडारी को ले सकते हो। लास्ट मैच में वो विकेट लेके आ रहा है बंदा और टॉप ऑर्डर में बैटिंग भी करवा रहा है। तो यहाँ पर चांस मैंने पी पाटीदार को दिया है क्योंकि मुझे लगता है कि कल वो अच्छा परफॉर्मेंस दे सकता है। टॉप ऑर्डर में बैटिंग भी करवा रहा है, प्लस ओवर्स भी करवा रहा है, तो I think कल विकेट ले सकता है। यहाँ पर एक रोहन पटेल भी अच्छा ऑप्शन होने वाला है। दोनों ही दोनों ही मैच में आप देख सकते हो कि पॉइंट अच्छा खासा पॉइंट दे के गया है, तो इनको भी आप मौका देना चाहे तो दे सकते हो। लेकिन मैं अभी ये तीन बैट्समैन के साथ जाऊंगा, मांगोकिया, एम पटेल और पी पाटीदार के साथ। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करूँ तो मैंने यहाँ से एम मिस्त्री को लिया हुआ है, हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, इवन कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप के लिए हमारे लिए बेस्ट चॉइस होने वाला है। यहाँ से डी पांडे मेरी टीम में रहने वाला है, ये भी एक अच्छी चॉइस होने वाली है। यहाँ से मैंने एच कतरमर को लिया है। आप देख सकते हो कि एक बार फिर से उनका सिलेक्शन काफ़ी कम है, लेकिन परफॉर्मेंस दे, दे सकता है बंदा, ओवर्स करवा रहा है, विकेट लेने की क्षमता है उनके पास, क्योंकि काफ़ी काफ़ी अच्छे मदद मिल रही है बॉलर्स को, काफ़ी काफ़ी मदद मिल रही है और ओवर्स करवा रहा है, तो I think wicket ले सकता है और उसी बेसिस में मैंने उनको मौका दिया हुआ है।
यहाँ पे पी अग्रवाल को मैं लेके जाऊंगा। वी सोलंकी हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट चॉइस रहने वाली है। यहाँ से जे मैयाल को मैं पिक करके जा रहा हूँ। कल उनका सिलेक्शन सत्रह परसेंटेज था, आज आप देख सकते हो फिफ्टी फोर परसेंटेज उनका सिलेक्शन हो गया। तो मैं यहाँ से उनको लेके जाऊँगा और यहाँ से मानव मेहता हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। दोनों ही मैच में बंदा विकेट लेके आ रहा है, प्लस बैटिंग से भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिया हुआ है। तो यहाँ से कैप्टनशिप दी हुई है मैंने एम मिस्त्री को और वाइस कैप्टनशिप दी हुई है यहाँ से वी सोलंकी को। आप क्या कर सकते हो ना, यहाँ से कैप्टनशिप वी सोलंकी को दे सकते हो और वाइस कैप्टनशिप एम मिस्त्री को दे सकते हो। और कोई ऑप्शन के बारे में बात करूँ आपको तो यहाँ से आप रिस्क के तौर पे जाना चाहे तो यहाँ से पी अग्रवाल को दे सकते हो और एक अच्छी चॉइस हो सकती है यहाँ पर डी पांडे। डी पांडे को भी आप देना चाहे तो दे सकते हो। तो कुछ इस तरह से मेरी टीम रहने वाली है। लेकिन यार याद रहे, ये मेरी डेमो टीम है, ये मेरी फाइनल टीम नहीं है और इसमें बहुत सारे चेंजेस आपको फाइनल लाइनअप के बाद दिखेंगे। तो फाइनल लाइनअप के बाद फाइनल टीम के लिए आपको सिंपली telegram channel ज्वाइन कर लेना है और telegram channel ज्वाइन करने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक अटैच किया हुआ है। प्लस आपको नीचे कमेंट सेक्शन में भी लिंक अटैच करके दे दूंगा। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो सीधे जाइए टेलीग्राम में और वहां जाके सर्च करिए FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च करिए at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो आपको उसे ज्वाइन कर लेना है। और यहाँ पर आपको वीडियो अच्छा लगता है कि वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दे और हो सके तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि यार आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको जल्दी से जल्दी मिलते रहे। तो तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छी एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी विनिंग करते रहो। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।